फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ak study point. आज हम पढ़ेंगे samajikaran aur Shiksha। ये फ्रेंड्स, पहले हमने इकाई वन पढ़ के फोर पार्ट तक किया था, अब ये इकाई टू का पार्ट वन है। देखिए फ्रेंड्स, इकाई वन के पार्ट फोर तक हो चुका है, आज इकाई टू का पार्ट वन करेंगे, samajikaran aur Shiksha। अब हम शुरू करते हैं। परिचय। मनुष्य का जन्म समाज में होता है। जन्म के समय से ही वे अपने माता-पिता और परिवार के अन्य सदस्यों के संपर्क में आता है। क्या है फ्रेंड्स? मनुष्य का जन्म समाज में होता है। जन्म के समय से ही वे अपने माता-पिता और परिवार के अन्य सदस्यों के संपर्क में आता है। धीरे-धीरे वह अपने आस-पड़ोस के संपर्क में आता है। कैसा आता है? धीरे-धीरे वह अपने आस-पड़ोस के संपर्क में आता है और वो उनसे प्रभावित भी होता है। इस दौरान वे अपने मूल प्रवृत्तियों जैसे आहार, निंदा, शयन में ही रत होता है। सारांश रूप में वे केवल एक जैविक प्राणी होता है। क्या होता है? सारांश रूप में वे एक केवल जैविक प्राणी होता है और उसकी अवस्था बहुत कुछ पशुओं के समान होती है, क्योंकि उसमें जन्म के समय सामाजिक गुणों का सर्व-, सर्वथा अभाव होता है। वे अपने माता-पिता के संपर्क में आकर वे मुस्कर-, मुस्कुराना, बैठना, दूसरों को सुनना और दूसरों के साथ खेलना इत्यादि सीखता है। क्या करता है फ्रेंड्स? वे अपने माता-पिता के संपर्क में आकर वे मुस्कर-, मुस्कुराना, बैठना, उठना, खाना पीना, इस तरीके से सारी चीज़ों को सीखता है। इस प्रकार परिवार की, परिवार ही किसी बालक में सामाजिक गुणों के विकास के सर्वप्रथम पाठशाला है। धीरे-धीरे अपने आस पड़ोस के संपर्क में आने से वे कुछ सामाजिक शिष्टाचार सीख लेता है। क्या होता है फ्रेंड? धीरे-धीरे वह अपने आस पड़ोस के संपर्क में आने से कुछ सामाजिक शिष्टाचार सीख लेता है। आगे चलकर उसके संपर्क का क्षेत्र और अधिक व्यापक हो जाता है तथा वे इस संपर्क से समान समाज विभिन्न तौर तरीके सीख लेता है। इस दौरान वे अपने प्रत्येक व्यवहार को करते समय समाज के नियमों और दायित्वों को ध्यान में रखता है। इस दौरान क्या होता है फ्रेंड्स? वे अपने प्रत्येक व्यवहार को करते समय समाज के नियमों और दायित्वों को ध्यान में रखता है और इस प्रकार वे एक जैविक प्राणी से एक सामाजिक प्राणी बन जाता है। व्यक्ति के जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी इसी यात्रा को समाजशास्त्र में samajikaran कहते हैं। किंतु इस samajikaran की आवश्यकता क्या है? इसके विकास की प्रक्रिया क्या है? बालक के samajikaran की जिम्मेदारी किसकी है? samajikaran के सोपान क्या हैं? और बालक के samajikaran के कौन-कौन सी संस्थाएं जुड़ी होती हैं? क्या होती हैं samajikaran के सोपान क्या हैं और उसके और बालक के samajikaran में कौन-कौन सी संस्थाएं जुड़ी होती हैं? इन सभी प्रश्नों के व्यापक चर्चा इस अध्याय में की जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट, samajikaran का अर्थ। samajikaran की अवधारणा जाने से पूर्व इसके शाब्दिक अर्थ का विश्लेषण करना आवश्यक है। क्या फ्रेंड्स, samajikaran की अवधारणा जानने से पूर्व इसके शाब्दिक अर्थ का विश्लेषण करना आवश्यक है। samajikaran शब्द बना है, samajikaran शब्द बना है समाज क्री धातु और ल्यूट, ल्यूट प्रत्यय के योग से, क्योंकि इस समाज, क्योंकि समाज शब्द के आ के बाद क्रिय धातु है, इसलिए आ को व्याकरण नियम के अनुसार ई हो गया है। इस प्रकार samajikaran किसी व्यक्ति या बालक के सामाजिक नियमों और सांस्कृतिक संस्कृति के अनुरूप बनने की प्रक्रिया है। दूसरे शब्दों में व्यक्ति या बालक में सामाजिक गुणों का विकास करने की प्रक्रिया को samajikaran कहते हैं। इस प्रकार samajikaran सीखने की एक प्रक्रिया है जो व्यक्ति को समाज में किस प्रकार रहना है, कैसे समाज में रहते अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करनी चाहिए। क्या है फ्रेंड, इस प्रकार samajikaran को सीखने की एक प्रक्रिया है जो व्यक्ति को समाज में किस प्रकार रहना और कैसे समाज में रहते अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करनी है, ये सिखाती है। और samajikaran की इसी प्रक्रिया को जॉनस, जॉनसन ने काफ़ी सरल शब्दों में स्पष्ट किया है कि samajikaran वे प्रशिक्षण है जो सीखने वालों को सामाजिक भूमिका अदा करने में समर्थ बनाता है। samajikaran के विषय में अन्य शिक्षाविदों ने भी अपने मन, मंतव्य दिए हैं जो अधोलिखित हैं। गिलिन और गिलिन के अनुसार, क्या है फ्रेंड्स, गिलिन और गिलिन के अनुसार samajikaran वे प्रक्रिया है जिससे व्यक्ति समूह के क्रियाशील सदस्य के रूप में स्तरों के अनुसार रूढ़ियाँ, रूढ़ियों के अनुरूप और परंपराओं का पालन करते हुए सामाजिक संस्थाओं के प्रति समायोजना करते हुए अपना विकास करता है। इस प्रकार samajikaran एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी संस्कृति के बारे में सीखता है। क्या है फ्रेंड, इस प्रकार samajikaran एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी संस्कृति के बारे में सीखता है। इस परिस्थिति में किसी व्यक्ति को कैसा व्यवहार करना चाहिए या सामाजिक आदर्शों और मूल्यों का निर्वहन कैसे किया जाना चाहिए, इन सब बातों का ज्ञान प्राप्त करता है। संक्षेप में samajikaran व्यक्ति के जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी बनने की एक यात्रा है। क्या है? एक सामाजिक प्राणी बनने की एक यात्रा है। नेक्स्ट पॉइंट, samajikaran की विशेषताएं। samajikaran की विशेषताएं क्या है फ्रेंड्स? samajikaran एक ऐसी प्रक्रिया है, samajikaran क्या है? एक ऐसी प्रक्रिया है जो किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत चलती रहती है। क्या होती है? जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत तक चलती रहती है। यही वो प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपने समाज या राष्ट्र की सांस्कृतिक मूल्यों और आदर्शों को आत्मसात करता है।
इसी प्रक्रिया के माध्यम से किसी समाज विशेष से की संस्कृति भावी पीढ़ी में हस्तांतरित होती है। samajikaran की विशेषताओं को अधोलिखित रूप से स्पष्ट कर सकते हैं। samajikaran एक गतिशील प्रक्रिया है। क्या है? samajikaran एक गतिशील प्रक्रिया है। samajikaran किसी व्यक्ति द्वारा किसी परिस्थिति विशेष में किसी व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार किया जाना चाहिए, इस भाव का ज्ञान ही samajikaran है। क्या है फ्रेंड्स? इसी भाव का ज्ञान ही samajikaran है। samajikaran किसी व्यक्ति की प्रिया प्रक्रियात्मक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे वे एक जैविक प्राणी के गुणों को त्याग कर सामाजिक प्राणी बन जाता है। क्या बन जाता है फ्रेंड्स? वे एक जैविक प्राणी के गुणों को त्याग कर samajikaran के प्राणी बन जाता है। बालक शैशवकाल से लेकर वृद्धावस्था तक अपने व्यवहार में कुछ ना कुछ परिवर्तन करता रहता है। बालक शैशवकाल से लेकर वृद्धावस्था तक अपने व्यवहार में कुछ ना कुछ परिवर्तन करता रहता है, क्योंकि व्यवहार में होने वाले परिवर्तन समाज में रहने के लिए वांछनीय हैं। साथ में ही हमें समाज की विविध व्यवहार में होने वाले परिवर्तन की संतुष्टि के कारण भी करने पड़ते हैं। samajikaran की ये प्रक्रिया व्यक्ति के व्यवहार में सामाजिक पक्ष से जुड़ी होती है और ये सामाजिक पक्ष के में विकास सदैव चलता ही रहता है। samajikaran एक सीखने की प्रक्रिया है। क्या फ्रेंड्स? samajikaran एक सीखने की प्रक्रिया है। एक बालक अपने समाज में समायोजित करने के लिए निरंतर अपने व्यवहार में परिवर्तन करता रहता है, क्योंकि वह समाज में खुद को एक जागरूक सदस्य के रूप में दिखाना या बनाना चाहता है। समाजशास्त्र में इस प्रक्रिया को ही samajikaran कहा जाता है। यहाँ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि व्यक्ति के व्यवहार में समाज द्वारा स्वीकृत गुणों का विकास ही samajikaran है। जैसे समाज के नियमों और दायित्वों का पालन करना, बड़ों का आदर सम्मान करना, पर्यावरण का संरक्षण करना इत्यादि। अतः व्यक्ति द्वारा इन गुणों को सीखना samajikaran है, ना कि चौर चौरकर्म, दूसरों अपमान करना इत्यादि का सीखना। samajikaran समाज की सांस्कृतिक विरासत को आत्मसात करना। क्या है फ्रेंड्स? samajikaran समाज में सांस्कृतिक विरासत को आत्मसात करना। किसी समाज की संस्कृति वहाँ के सामाजिक क्रियाकलापों में सन्निहित होती है। जब कोई व्यक्ति इन सामाजिक गुणों को अपने व्यवहार में समाहित कर लेता कर रहा होता है तो वे अप्रत्यक्ष रूप से उस समाज की विशेषता विशेष की संस्कृति को आत्मसात कर रहा होता है। samajikaran की प्रक्रिया में व्यक्ति केवल अपनी संस्कृति का ज्ञान ही प्राप्त नहीं करता, परंतु उस संस्कृति विशेष के रूप में अपने व्यवहार आत्मसात में भी कर रहा होता है। samajikaran व्यक्ति को सामाजिक बनाने की प्रक्रिया है। क्या है फ्रेंड्स? samajikaran व्यक्ति को सामाजिक बनाने की प्रक्रिया है। व्यक्ति जब जन्म लेता है तो वह एक जैविक प्राणी होता है। दूसरे शब्दों में वे पशु सदृश होता है। जब बालक दूसरों के संपर्क में आता है तो उसमें धीरे धीरे सामाजिक गुणों का विकास होता है। सामाजिक गुणों को अपने व्यवहार में उतारने के बाद वे जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी में परिवर्तन हो जाता है। इस प्रकार samajikaran की प्रक्रिया को वैयक्तिक व्यक्ति में सामाजिक गुणों का विकास के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, samajikaran की आवश्यकता। samajikaran की अवधारणा पर व्यापक रूप से चर्चा के उपरांत ये प्रश्न मस्तिष्क में आता है, मन में आता है कि स्वाभाविक है कि samajikaran की एक व्यक्ति विकास में क्या भूमिका निभाता है। क्या है फ्रेंड्स, samajikaran में एक व्यक्ति विकास में क्या भूमिका निभाता है? क्या samajikaran के बिना व्यक्ति समाज में उचित प्रकार से समायोजित नहीं हो सकता? क्या samajikaran के द्वारा एक ही व्यक्ति अपनी संस्कृति को आत्मसात करता है? आगे हम इन सब प्रश्नों के उत्तर जानने का प्रयास करेंगे। सामाजिक अनुशासन का पाठ पढ़ने में सहायक है। व्यक्ति जिस समाज में रहता है तो उसको उस समाज में विशेष विशेष के नियमों और उपनियमों का पालन करना पड़ता है। क्या है फ्रेंड्स, समाज में जिस समाज में व्यक्ति रहता है उसको उसके ही नियमों का पालन करना होता है। samajikaran व्यक्ति को उन नियमों और उपनियमों का पालन कर अनुशासित बनने हेतु और अभिप्रेरित करता है। साथ ही samajikaran व्यक्ति को ये जानने में भी सहायता करता है उसे क्या करना चाहिए। क्या है फ्रेंड्स, हमें ये भी प्रेरित करता है वो कि हमें क्या करना चाहिए और किन कार्यों को नहीं करना चाहिए। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि samajikaran किसी व्यक्ति को समाज में अनुशासित होकर जीवन यापन में सहायता करता है। samajikaran व्यक्ति को सामाजिक व्यवहार में कुशल बनाता है और प्रत्येक समाज में वे चाहता है कि उसके नागरिक उस समाज विशेष की उन्नति के लिए अपना योगदान दें। samajikaran व्यक्ति में ये अवबोध उत्पन्न करता है कि वे अपने सामाजिक दायित्वों को न केवल उचित से समझा बल्कि उन दायित्वों को कुशलतापूर्वक निर्वहन भी करता है। जब व्यक्ति अपने samajikaran दायित्वों का सही प्रकार से निर्वाह करता है। जब व्यक्ति अपने सामाजिक दायित्वों का सही प्रकार निर्वाह करता है तो उस समाज के द्वारा आदर और सम्मान भी प्राप्त होता है। samajikaran व्यक्ति को अपने सामाजिक दायित्वों का बोध कराता करता है। samajikaran व्यक्ति को ये बताता है बताता ही है कि समाज में किस प्रकार रहना चाहिए। क्या होता है फ्रेंड्स, samajikaran व्यक्ति को ये भी बताता है कि हमें समाज में किस तरह रहना चाहिए, किंतु साथ ही उस व्यक्ति के उसके सामाजिक दायित्वों का अवबोध भी कराता है कि उसे समाज में क्या अपेक्षाएँ रखता है और वे उन अपेक्षाओं की पूर्ति के लिए क्या कर सकता है। और samajikaran की प्रक्रिया द्वारा व्यक्ति इन सभी दायित्वों को न केवल जानता है, साथ ही इनकी पूर्ति हेतु अपनी ओर अथक प्रयास भी करता है। अपनी संस्कृति के आत्मसात करने में सहायक है और samajikaran व्यक्ति को केवल अपने दायित्वों और कर्तव्यों का बोध मात्र ही नहीं कराती, बल्कि उस संस्कृति को अपने मन, मस्तिष्क और हृदय में आत्मसात कराने के लिए भी अभिप्रेरित करती है। samajikaran के अपर संप्रदाय को जानना मात्र ही samajikaran नहीं है, अपितु उन सामाजिक मूल्यों को, मूल्यों और मान्यताओं और आदर्शों को मानसा, वाचा और कर्म, कर्मणा और अंगीकरण करना भी। अगर कोई व्यक्ति केवल सामाजिक मूल्यों और आदर्शों को जानता है और उन्हें अपने आचरण में नहीं नहीं उतारता तो उस व्यक्ति विशेष samajikaran अधूरा ही है। अतः ये परमवेश परम आवश्यक है कि वे व्यक्ति सामाजिक गुणों को अपने व्यवहार में अंगीकरण करे, तभी उसका samajikaran सार्थक है। samajikaran के कारण हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे सबसे पहले आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching my video.